हम्म। जय हिंद साथियों, मैं आनंद भाव स्वागत करता हूं आपके SSC maker के इस परिवार में। आप very very good evening, Radhe Radhe, हर हर महादेव। भी कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करेंगे कि सब लोग आप लोग बहुत अच्छे होंगे और पेपर देख के तो और अच्छे हो गए होंगे, ठीक है। हाँ, जो बीमारी है वो दूर भाग रही है और जैसे जैसे पेपर आप लोग को मिल रहा है आप लोग को खुशी का ठिकाना नहीं है। चेहरे आपके बता रहे हैं कि आप बहुत मुस्कुरा रहे हैं, कुछ तो बात है जो आप हमसे छुपा रहे हैं। तो भैया कोई बात भी हो बिल्कुल मत छुपाओ, ठीक है, बिल्कुल खुल के आप हमसे बताओ। यहाँ पे अगर हम बात करें तो पेपर आपका हो चुका है और यहाँ पे हम लेकर आए हैं आज जो है आपका जो UP Police Re Exam हो रहा था और आज आपको पता है थर्टी है, ठीक है। तो 30 अगस्त का जो आपका सेकंड शिफ्ट का वो हम लेकर आए हैं। जैसे कि हम आपको बताएं कि ये आपका जीके जीएस से शुरू होगा और then after Hindi का, फिर इसके बाद से रीजनिंग और then after maths में होगा। तो शुरुआत हम कर रहे हैं, इसके बाद समापन जो है अजय सर के द्वारा होगा और इसी बीच में हमारे कई साथी जुड़ेंगे। जीके जीएस में जैसा हम लेके चल रहे हैं कुछ क्वेश्चन को डिस्कस हम करेंगे, then after हमारे साथ जो है दुष्यंत सर यानी कि जुड़ेंगे और उसके बाद जो है तिवारी सर बागडोर संभालेंगे। तो भाई किसी के मन में है तो भाई जल्दी से बताइए कैसा रहा आप लोग का पेपर। हाँ, सब लोगों का, बाबू सोना लोगों का पेपर बहुत अच्छा हुआ है, ठीक है, और बहुत अच्छा से ये पेपर जा रहा है। और यहाँ पे अगर हम बात करें आवाज़ बिल्कुल सही आ रही है, 138 क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं लखनऊ लकी जी, बहुत बढ़िया सही है, नहीं सर, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो बिल्कुल ठीक है। चलिए शुरुआत करते हैं क्लास को और पहला क्वेश्चन आए इसके पहले यानी कि चले आते हैं पहले क्वेश्चन पे। तो पहला है अभागा सुख से वंचित रह जाता है। तो भाई अभागा सौभाग्य जो दुर्भाग्य है इसके बारे में आपको आके।
हाँ तो भाई आवाज़ बिल्कुल रुक गई थी, ठीक है। कारण क्या था, बैटरी इसको चेंज कर लिया था। तो अभागा से जो है ये सर आपको आके ले चलेंगे, ठीक है। फिलहाल हम जो है आपको सौभाग्य के रास्ते पे ले चल रहे हैं, तो हम वहीं पे लेके चलेंगे, आपको परेशान नहीं होना है। हिंदी हम नहीं पढ़ा रहे और हिंदी मेरे बस का अभी नहीं है। <coughs> चलिए, मानव की मानवीयता है भैया, आदमी जो है, आदमी हूँ, आदमी से प्यार करता हूँ, यही अपराध मैं हर बार करता हूँ, ठीक है। तो भैया इंसान हूँ, इंसान से प्यार करता हूँ। तो जल्दी से जुड़ जाइए साथ में सभी लोग। और चूंकि आपका स्टार्ट हो चुका है सेशन, तो अपने मन से विद्यमान विकारों पर नियंत्रण पाने की चेष्टा करें, अपनी सभ्यता और संस्कृति का प्रचार करें, अपनी संस्कृति को समृद्ध करने के लिए कटिबद्ध रहें, सभ्यता की ऊंचाइयों को पाने का प्रयास करें। मानव की मानवीयता, तो भाई मानव की मानवीयता क्या है, मानव की मानवीयता क्या होगा, पहला क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर। अच्छा और जूम करें भाई, चलिए और जूम कर देते हैं, आप कह रहे हो तो ठीक है। अब इससे जूम होगा तो बोर्ड के बाहर चला जाएगा। तो मानव की मानवीयता इसी बात में निहित है, ठीक है, कि अपने मन में विद्यमान विकारों पर नियंत्रण पाने की चेष्टा करें, ये नहीं है, ठीक है। दूसरा अगर हम बात करें यहाँ पे अपनी संस अपनी सभ्यता और संस्कृति का प्रचार करें। अगर सभी अपनी सभ्यता और संस्कृति का प्रचार करेंगे तो समस्या हो जाएगी। अपनी संस्कृति को समृद्ध करने के लिए कटिबद्ध रहे और सभ्यता की ऊंचाइयों को पाने का प्रयास करे। तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा वो मेरे अनुसार डी होगा। क्या होगा? तो मेरे अनुसार डी होगा। और डी इसलिए होगा क्योंकि देखिए सभ्यता की जो है कई पैमाने हैं, सभ्यता का कोई एक पैमाना नहीं है, सभ्यता का कोई एक पैमाना नहीं है। हर धर्म, हर संप्रदाय, हर समाज, हर संस्कृति में सभ्यता को इस तरह परिभाषित किया गया है जिसमें जनमानस का कल्याण हो, मानव का कल्याण हो, प्राणियों में सद्भावना हो, है ना। जब कथा होती है आप लोग सुनते हो ना, बिल्कुल। यूपी में राष्ट्रीय शर्करा संस्थान जो नेशनल शुगर इंस्टीट्यूशंस है कहाँ पर स्थित है? अब यहाँ पे ये क्वेश्चन अपने आप में थोड़ा सा खतरनाक हो गया। यहाँ पे ध्यान दीजिए, वर्ड लिखा है शर्करा, और यहीं पे अगर शब्द हो जाता शर्करा की जगह गन्ना, ठीक है, तो गन्ना, तो कुछ लोग गन्ना समझ लेते तो चले जाते लखनऊ, लेकिन मुझे लग रहा है कि सूरज जी ने बिल्कुल सही पकड़ा है। यहाँ पे राष्ट्रीय शर्करा संस्थान जो है वो लखनऊ नहीं है, वो आपका कानपुर में है। कहाँ पे है? मेरे यहाँ है कानपुर में। और ये 1936, 1936 में स्थापित हुआ था। कब हुआ था?
लेकिन अगर गन्ना संस्थान आ जाता, क्या आ जाता? गन्ना संस्थान, ध्यान दीजिएगा। और यहीं पे अगर गन्ना संस्थान हो जाता तो ये आपका पहुंच जाता लखनऊ, और ये हुआ था उन्नीस सौ बावन में। यानी गन्ना है तो लखनऊ है और शर्करा है तो आपका कानपुर आना है। आगे आईटीयू, आईटीयू का काम क्या है आपको बताना है। आईटीयू का पहले तो ये पता होना चाहिए आईटीयू है क्या। तो इंटरनेशनल टेलीकॉम जो है, जो आपका यूनियन, ये है आपका 17 मई 1865। जो आईटीयू है, कई बार पढ़ाया भी है आपको, 17 मई 1865 को इसकी स्थापना हुई थी और इसका हेडक्वार्टर जो है वो आपका जिनेवा है। जिनेवा कहाँ पड़ता है? तो स्विट्जरलैंड में पड़ता है। अब आईटीयू वैश्विक इंटरनेट ट्रैफिक की निगरानी करता है और ऑनलाइन सामग्री और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को नियंत्रित करता है। तो भाई ऑनलाइन सामग्री को निगरानी ये करना इसके बस की बात नहीं है। आईटीयू अंतर्राष्ट्रीय डाक सेवाओं की देखरेख करता है और सीमाओं के पार डाक का बिल्कुल नहीं है। अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार को विनियमित करता है। तो ये आपका बिल्कुल सही है, सी ऑप्शन सही है। आते हैं आगे आपके ऑप्शन में, सोशल मीडिया पे हैशटैग का इस्तेमाल किस लिए किया जाता है? आप में से बहुत से लोग होंगे जो हैशटैग का प्रयोग करते होंगे। सर साफ नहीं दिख रहा है। नितिन सोलंकी जी, मेरे अनुसार साफ दिख रहा है भी, स्कैनर से फोटो किसी ने भेजा है, जिसने भी स्टूडेंट ने, तो अपने तरफ से पूरा प्रयास है, आप प्रयास तो करिए। <coughs> स्क्रीन को बड़ा कर दीजिए। अच्छा भाई बड़ा कर देते हैं। चलिए देखिए, अब आपसे कह रहा है सोशल मीडिया पर हैशटैग का इस्तेमाल किया जाता है। तो भैया हैशटैग का इस्तेमाल किस लिए किया जाता है? लाइक को कम करने के लिए। आप क्या लाइक को कम करने के लिए करोगे? गलत है। किसी पोस्ट को हटाने के लिए, ये भी गलत है आपका। कंटेंट कम करने के लिए, ये भी नहीं करते हो। आप हैशटैग का प्रयोग करते हो कि आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को अपनी जो पोस्ट है उसको दिखा सको, अपनी पोस्ट पे ला सको। और कुछ लोग हैशटैग की जगह टैग बोलते हैं, है ना। मुझे भी बड़ा गुस्सा लगता है कि सारे हमारे स्टूडेंट्स हैं चाहे जो भी हो, वो भी कोई भी पोस्ट डालेंगे, कहीं घूम रहे हैं, कुछ कर रहे हैं, तो वो क्या करेंगे, फेसबुक के साथ टैग कर देंगे ज़बरदस्ती ही, मतलब कुछ भी।
आते हैं आगे, चतुर्भुज सुरक्षा संवाद क्या करता है। चतुर्भुज सुरक्षा संवाद के बारे में आपसे पूछा जा रहा है कि इसका मेन काम क्या है, चतुर्भुज सुरक्षा संवाद। तो ये आपका जो है आपने सुना होगा क्वाड के बारे में। किसके बारे में सुना होगा? क्वाड का। क्वाड क्या है? समुद्र में यानी कि कुछ देशों का आपका ग्रुप है जो कि 2004 में अस्तित्व में आया था। अब 2004 में आया था, इसमें आपके चार देश हैं, इंडिया हो गया, जापान हो गया, अमेरिका हो गया और आपका ऑस्ट्रेलिया। तो पेपर में आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ध्यान दीजिएगा, ठीक है, कि क्वाड में कौन-कौन से देश आपके सम्मिलित हैं। तो चार आपके देश हैं। अब इन चार देश में अगर हम बात करें तो इनका मेन उद्देश्य क्या है? अंतर्राष्ट्रीय व्यापार जगत को विनियमित करना। भाई चार मिल के अंतर्राष्ट्रीय व्यापार कैसे चला लेंगे, आप सोचो, नहीं हो सकता है। बुनियादी ढांचे के विकास को बढ़ावा देना, चार लोग कौन सा ढांचा बढ़ाएंगे। सुरक्षा उद्देश्यों के लिए समुद्री सहयोग बढ़ाना, बिल्कुल सुरक्षा उद्देश्यों के लिए समुद्री सहयोग बढ़ाना। क्यों? क्योंकि ये चारों देश जो हैं वो समुद्र के आसपास हैं, चाहे आपका भारत हो, चाहे जापान हो, चाहे ऑस्ट्रेलिया हो और चाहे अमेरिका हो। सिंगल लाइफ समरिया, संजीव मंजू, ठीक है साहिल जी, आप लोग बिल्कुल सही जा रहे हो। आगे की ओर हम लोग बढ़ते हैं। <coughs> 41 के बाद हम लोग आ गए हैं 42 पर। देखिए 42 क्या कह रहा है, ऑक्सीजन की खोज को लेकर कह रहा है, ठीक है। ऑक्सीजन की खोज अगर हम बात करें तो एक बार आप लोग पढ़ोगे कि ऑक्सीजन की खोज 1604 में भी थी और कहीं-कहीं पढ़ोगे कि 1773 में भी हुई थी, ठीक है। ऑक्सीजन की खोज 1604 और 1673 में, एक आपके शेले भी हैं और एक आपके प्रिस्टले भी हैं, पर यहाँ पे जो आंसर होगा वो आपका जोसेफ प्रिस्टले होगा, ठीक है, और सो 1773 आपका सही होगा। ऑक्सीजन के बारे में एक चीज खास बात है कि ऑक्सीजन क्या करती है, जलने में नहीं जलाने में सहायक है। ऑक्सीजन क्या करती है, जलाने में सहायक है। हाँ गधा जी, आप गधा अब नहीं रहोगे, आपका जन्म सफल होने वाला है, आप अनंत सर की क्लास में आ गए हो, ठीक है, अब गधा से जल्दी घोड़ा बन जाओगे, बहुत बढ़िया, ठीक है। हाँ अब हम बात करते हैं आगे क्वेश्चन का। सीपीसीबी का मतलब क्या है भाई, क्या है सीपीसीबी का मतलब? कि जिस स्टूडेंट ने दिया है भैया बहुत बहुत धन्यवाद उसको, पेपर है ना बड़ा अच्छे से उसने खींचा है। सीपीसीबी का मतलब क्या है? तो central pollution control central board. तो सेंट्रल कैसे हो सकता है भाई, सेंट्रल तो हो ही नहीं सकता है। सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड ये ए लग रहा है, फिर कंट्रोल पोल्यूशन कंट्रोल, तो कंट्रोल कंट्रोल कितनी बार कंट्रोल करेगा, और कंट्रोल पोल्यूशन सेंट्रल, तो ये उल्टा कैसे हो गया? तो सेंट्रल पोल्यूशन जो है कंट्रोल बोर्ड, ये आपका सही होगा। अब जो सीपीसीबी की स्थापना कब हुई इसके बारे में यदि कहा जाए तो ये आपका सितंबर 1974, यानी कि सितंबर 1974 में इसकी स्थापना हुई थी। मेन काम क्या था, ये एक्ट बना के किया गया था और एक्ट के जरिए वाटर को यानी कि प्योरीफाई या ट्रीटमेंट के लिए इसको फोकस किया गया था। आराम से करिए, देखिए आप लोगों को पेपर नहीं है सर आपसे। अच्छा भाई राकेश जी बहुत बढ़िया, धन्यवाद, आपने पटना में लाइव हमसे पढ़ा है। तो यहाँ पे अगर थोड़ा आगे बढ़े हम लोग, देखिए कई बार हम आपको कह रहे हैं कल जिनका पेपर है भैया ध्यान रखिए, आपको फिर से बता रहे हैं राज्यों की राजधानी, केंद्र शासित प्रदेशों की राजधानी। अगर केंद्र शासित में कहीं पे मुख्यमंत्री तो होता नहीं है, होता भी है मुख्यमंत्री या उपराज्यपाल, इनके बारे में, प्रशासक के बारे में, और साथ में जो आपकी राजधानियां हैं, ठीक है, हमारे पड़ोसी देश की मुद्राएं वगैरह को भैया टारगेट करके जाओ, क्योंकि ऐसे ही क्वेश्चन आपके पूछे जा रहे हैं। राजस्थान राज्य के बारे में कह रहा है जून 2024 तक, कुल मिला के जून 2024 तक कौन रहे हैं, तो भजन लाल शर्मा। तो भजन लाल शर्मा जो हैं बिल्कुल भजन कर रहे हैं, अभी भी भजन कर रहे हैं वहां पर। आगे हम बात करते हैं, अगला पॉइंट है अनुसंधान में डबल ब्लाइंड अध्ययन। ये डबल ब्लाइंड का अध्ययन का मतलब क्या होता है? डबल ब्लाइंड का मतलब एक अंधा तो चलेगा, दोनों अंधे हो जाएं। एक अंधा तो चलेगा, दोनों अंधे हो जाएं। कहने का मतलब होता है कि कभी-कभी ऐसा जीवन में आता है कि सामने वाला जो निर्णय ले रहा होता है वो भी बेचारा अंधा हो जाता है, वशीभूत हो जाता है प्रेम के या किसी कारण, तो वो निर्णय क्या हो जाता है, खराब हो जाता है। यहाँ पर उसी तरीके से है, मानिए दो लोग हैं, एक है प्रतिभागी और एक है जो यानी कि प्रतियोगिता करा रहा है। अब दोनों डबल ब्लाइंड है। <coughs> हाँ, तो अब इसका आंसर क्या होगा? तो जब डबल ब्लाइंड हो जाते हैं तो ये शोधकर्ता के पूर्वाग्रह को दूर करता है। यानी कि आपने सीधा से बात है कि अब जैसे ये बोतल है, इस बोतल में आपको क्या लग रहा है, पानी है कि लिमका है कि माउंटेन ड्यू है, क्या है? अब आप कहोगे सर वैसे तो बिस्लरी लिखा हुआ है तो बिस्लरी होगा, नहीं भाई जरूरी थोड़ी है, हो सकता है बिस्लरी में हम जो कॉकटेल पी रहे हो मिला के, है ना। तो अब क्या है कि जो दूसरा व्यक्ति आए उसको पता ना चले, ठीक है, तो पूर्वाग्रह से वो क्या होगा, पूरी तरह मुक्त होगा।
<coughs> क्वेश्चन कह रहा है निम्न में से किसे कोशिका का पावर हाउस कहा गया है? तो भाई किसे कोशिका का पावर हाउस कहा गया है? तो हमें लगता है कि ये क्वेश्चन आपने कक्षा पाँच में, छः में थे, छह कक्षा छः से आप पढ़ रहे हैं। हाँ हाँ, कक्षा छः से आप लोग पढ़ रहे हैं ये क्वेश्चन, ठीक है। और अभी तक आप लोगों को ये कितनी बार पूछा जा चुका है। माइटोकॉन्ड्रिया को क्या कहते हैं भैया? उसका पावर हाउस कहते हैं, ठीक है, याद रहे। अगला प्रश्न है, large synoptic survey telescope LSST का मुख्य कार्य क्या है? तो देखिए लार्ज यहां पे एक शब्द लिखा हुआ है टेलीस्कोप। क्या लिखा हुआ है? टेलीस्कोप। अब जरा समझिए, सूर्य की गतिविधि की निगरानी करना, भाई सूर्य कहां पे है उसकी निगरानी करना टेलीस्कोप से हो सकता है, संभव है। गुरुत्वाकर्षण तरंगों का पता लगाना, भाई टेलीस्कोप से गुरुत्वाकर्षण कैसे हो सकता है, तो ये तो हो नहीं सकता। पृथ्वी के निकट की वस्तुओं का निरीक्षण करना और उन्हें सूचीबद्ध करना, तो पृथ्वी के निकट की जो भी वस्तुएं हैं, यानी कि जैसे कि ग्रह है, पिंड है, कुछ भी है वगैरह, तो उन सबको ऑब्जर्व करना लग रहा है। डार्क एनर्जी और डार्क मैटर का अध्ययन करना, तो यहां पे देखिए सी भी लग रहा है और डी भी लग रहा है, भैया ए आपका नहीं हो सकता है। कारण क्या है? पृथ्वी के निकट और dark energy, dark matter, dark energy और डार्क मैटर के अगर बारे में यदि हम बात करें तो पृथ्वी के निकट का जो काफी आपका वातावरण है या कुछ भी इस तरीके कहें तो वहां की चीजों को ऑब्जर्व करना। डार्क मैटर आपका यूनिवर्स में भी है, है ना। तो अब देखते हैं इसका आंसर क्या होगा, और हमें जो लग रहा है इसका आंसर जो होगा वो डार्क एनर्जी और डार्क मैटर का अध्ययन करना ज्यादा होगा, ठीक है। हाँ, ये ज्यादा इजी है, इसी पे डी पे ही जाना चाहिए, ठीक है। हाँ, डी पे आपको जाना चाहिए। <coughs> अब आ रहा है नाइट्रोजन का रासायनिक सूत्र क्या है। देखिए यहां पे आपसे नाइट्रोजन गैस नहीं कह रहा है, यहां पे नाइट्रोजन कह रहा है, है ना। आ, गधा जी सी सही डी गलत कोई ना के lucky telescope single life Afreen Chaudhary ji शायद। अब यहां पे कह रहा है नाइट्रोजन का रासायनिक सूत्र क्या है, तो भाई N1 है, N है, N2 है और आपका क्या दे रखा है उधर कट गया है, कोई बात नहीं। तो देखिए अगर गैस होता तो आप N2 लगाते, यदि गैस होता तो आप N2 लगाते, चूंकि नाइट्रोजन का किस संकेत पूछा है यानी रासायनिक सूत्र पूछा है तो आप N लगाओगे, ठीक है। हाँ, या देखिए गैस के बारे में इन्होंने नहीं पूछा है।
प्रश्न है, डिस्कवरी ऑफ इंडिया किसके द्वारा लिखी गई है? निराला जी के द्वारा, मैथिली शरण गुप्त के द्वारा, महादेवी वर्मा के द्वारा या जवाहरलाल नेहरू? तो हमें लगता है आप सब लोग को पता होगा कि ये रचना जो है हमारे जो पहले देश के प्रधानमंत्री यानी कि पंडित जवाहरलाल नेहरू की रचना है और ये आपकी इन्होंने 1944 में लिखी थी। कब लिखी थी? 1944 में, और ये 14 नवंबर 1946 को प्रकाशित हुई थी। को आपको क्या हुई थी? प्रकाशित हुई थी, ठीक है, हाँ। और ये इंग्लिश में है, किस भाषा में है? इंग्लिश में है। तो भाई ये भी आगे पूछा जा सकता है किस भाषा में है। हाँ, नाना जी ने लिखी थी। अच्छा बाबा। <coughs> अब देखो ये क्वेश्चन कितना अजीब सा दे रखा है। 2016 की नोटबंदी में पुराने नोट प्रस्तुत करने की अंतिम तिथि क्या थी? मतलब क्या है क्वेश्चन? अरे यार 2016 कब है? अभी जो है, ठीक है, अब जो चल रहा है 2024 चल रहा है, और 2016 बताओ कौन जाएगा 8 साल पुराना, और वो भी आपसे पूछा जा रहा है लास्ट डेट क्या थी। लेकिन एक बड़ा सा तीर मारा था सरकार के द्वारा, तो इस वजह से इसका जो आंसर होगा वो आपका 30 दिसंबर होगा, ठीक है, 30 दिसंबर को था। आगे चल के आपसे ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि आ, सरकार की ओर से यानी कि एटीएम से कितनी लिमिट रखी गई थी, तो भैया 2500 रुपया निकालने की, एक महीने में 20,000 और 24,000। तो आप ये भी याद रखिएगा कि भैया आप जो है एटीएम से एक दिन में 2500 रुपया, फिर आप अपने अकाउंट से 20,000 रुपया या 24,000 रुपया आप निकाल सकते थे, ठीक है। तो पूछा जा सकता है कल के पेपर में आपसे, कोई बड़ी बात नहीं है, वो स्त्री है कुछ भी कर सकती है। क्षेत्रफल की दृष्टि से आगे हम बात कर रहे हैं, क्षेत्रफल की दृष्टि से जो आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से आपका कौन सा है, तो भैया क्षेत्रफल की दृष्टि से आपको बताना है। हाँ जी, क्षेत्रफल की दृष्टि से कौन सा देश सबसे बड़ा है? यूएसए है, रूस है, कनाडा है और चीन है। यहां पर क्षेत्रफल की दृष्टि से कौन सा देश सबसे बड़ा है? क्योंकि इन सब में ही सबसे बड़ा पूछ रहा है तो मुझे लगता है सबका सही जवाब है। तो सबसे बड़ा जो है वो आपका कौन सा है भी? वो आपका रूस है। कौन सा है? रूस है। <coughs> तो रूस आपका सही जवाब है।
चलिए, मानव अधिकार की सार्वभौमिक घोषणा अपनी 75वीं वर्षगांठ कब मनाएगी? कब मनाएगी आपसे पूछा गया है। तो अब देखिए मनाएगी, तो अगर मनाएगी के बारे में अगर हम लोग देखें तो भाई अब 2024 तो दिया नहीं है, 2024 दिया नहीं है, 2023 दे रखा है, तो भाई 2021 हो नहीं सकता है, ये हो नहीं सकता, ये हो नहीं सकता। तो संभावना जो है 10 दिसंबर 2023 की है, और संभावना ही क्यों, पूरी तरह हो जाएगा। अब 2023 में से 75 आप घटा दीजिए तो आठ पाँच तेरह यानी आठ हो गया, और 11 में सात गया चार हो गया, और ये हो गया 1948, यानी कि 10 दिसंबर 1948 को आपका यूडीएचआर का क्या किया गया था, गठन किया गया था। ठीक है, हाँ जी। इसी तरीके से आगे हम लोग बढ़ते हैं। किसी के मन में कोई डाउट रह रहा तो बताएंगे। हमें लग रहा है कि ये क्वेश्चन हम ऐसा क्वेश्चन कई बार आपको कराए हुए हैं करंट में, एक बार नहीं कई बार कराए हैं। हाँ नौकरी, ठीक है, शायद ऐसे ही क्वेश्चन कराया, लगातार कराया है, ठीक है। तो कौन सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म नहीं है? देखिए पेपर जो है जिन्होंने लगातार क्लासेस अटेंड की हैं, सुबह छः बजे अटेंड किया है, शाम को किया है हमारी क्लासों को, तो उसे पूरा पेपर आपको लग रहा होगा कि हाँ ये तो बिल्कुल हमारे हाथ का था, हम कर सकते हैं। हाँ सीजीएल वाली क्लास आज नहीं हो रही है, ठीक है, कारण क्या है क्योंकि एनालिसिस चल रहा है। चौबीसवां है लोक लुभावनवाद का उदय वैश्विक राजनीति स्थिरता को किस प्रकार प्रभावित करता है। देखिए लोक लुभावनवाद क्या होता है, तो लोक लुभावनवाद क्या होता है जिसमें कि हम प्यारी प्यारी चीजें आपको कहते हैं, बड़े प्यारे प्यारे वादे करते हैं और फिर वादों को भूल जाते हैं, वादा तोड़ जाते हैं। तो यहाँ पे राष्ट्रीय हितों पर ध्यान केंद्रित करके, अंतर्राष्ट्रीय सहयोग को मजबूत करके, साझा वैश्विक चुनौतियों को समाधान करके, राजनीतिक ध्रुवीकरण बढ़ाकर और लोकतांत्रिक संस्थाओं को कमजोर करके। तो देखो संस्थाओं को अगर कमजोर करना हो तो ये तो गलत है। <coughs> हाँ, चूंकि ये कह रहा है प्रभावित करता है, ये क्वेश्चन कह रहा है प्रभावित करता है, तो भाई हम क्या करते हैं, तो लोकतांत्रिक संस्थानों को क्या कर देते हैं, संस्थान जो हैं उनको कमजोर कर देते हैं। इस तरीके से हम प्यारे प्यारे वादे कर कर उसे यानी कि प्रभावित करते हैं।
आतंकवाद विरोधी अभियानों का प्राथमिक उद्देश्य क्या है? आतंकवाद विरोधी अभियान यानी कि अगर आतंकवाद से लड़ना है तो हमारा प्राथमिक उद्देश्य क्या है, यानी किस तरीके से हमको करना होगा। विद्रोही समूहों का समर्थन करना होगा, विद्रोहियों को माफी प्रदान करना होगा, बातचीत और समझौता होगा, या विद्रोहियों का सैन्य दमन। देखिए माफी प्रदान करना अच्छी बात नहीं है, मार दो, ठीक है। विद्रोही समूहों का समर्थन, समर्थन क्यों करेंगे, गलत बात है, ठीक है। विद्रोहियों का सैन्य दमन, बिल्कुल उठाओ ए के फोर्टी सेवन और दे तेरी की भून दो, जो होगा देखा जाएगा। तो आपका आंसर जो होगा वो आपका डी होगा, ठीक है। बातचीत उनसे किया जाता है जो अच्छे हो, ठीक है, हाँ जी, बातचीत उनसे किया जाता है जो अच्छे हो। देखिए मुझे लग रहा है कि बार बार क्वेश्चन रिपीट हो रहा है, जीएसटी का है। जीएसटी आपके कितने प्रकार होते हैं, उन्हीं में से एक आपका दे रखा है आईजीएसटी, और आईजीएसटी का मतलब होता है इंटीग्रेटेड। क्या होता है? इंटीग्रेटेड। तो यहाँ पे बी ऑप्शन जो है वो सही है। ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कौन सी है? तो भैया कैनबरा है, ब्रिस्बेन है, सिडनी है, मेलबर्न है। तो ऑस्ट्रेलिया के जो भी कहिए, ब्रिस्बेन जो है जहां पर दो हजार <coughs> अट्ठाईस बत्तीस, दो हजार बत्तीस का ओलंपिक होगा ब्रिस्बेन शहर। सिडनी भी इसका इंपॉर्टेंट शहर है, मेलबर्न भी है, पर इसकी कैपिटल जो है वो है आपकी कैनबरा, ठीक है, हाँ जी। तो कैनबरा इसकी कैपिटल है, याद रखेंगे। अब इसके बाद से आप देखोगे तो हम चाहेंगे कि भाई आगे के कार्रवाई के लिए सर आए धीरे से अपना, है ना। निम्नलिखित में कौन सा भारतीय रिजर्व बैंक का कार्य नहीं है? अब कह रहा है आरबीआई का कार्य नहीं है। भाई आरबीआई का कार्य नहीं है तो देखिए शेयर बाजार को विनियमित करना। अब यहाँ पे अगर शेयर बाजार का काम भी आरबीआई करेगा तो फिर सेबी क्या करेगा, आप जरा सोचिए। तो भैया ये काम किसका है? तो ये सेबी का काम है, security exchange board of India, ये कार्य सेबी का है। इसी तरह करेंसी नोट जारी करना इसका कार्य है, विदेशी मुद्रा का विनियमन इसका कार्य है, और मौद्रिक नीति का संचालन भी किसका कार्य है? आरबीआई का कार्य है। आते हैं आगे, एशियाई विकास बैंक यानी एडीबी का कार्य क्या है, जरा इसको हम लोग देखते हैं भाई।
अच्छा, इस बार पेपर में एक खास बात है, आप लोग को पता है कि अभी दो क्वेश्चन के बाद सर आएंगे, ठीक है, साठ के बाद सर संभालेंगे। तो एडीबी का कई बार क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है और एडीबी की जो हम हेडक्वार्टर की बात करें, एशियन डेवलपमेंट बैंक, ठीक है, तो उन्नीस सौ छियासठ में इसकी स्थापना हुई थी। कब हुई थी? उन्नीस सौ छियासठ में। आप सब लोग को पता है कि भाई मनीला इसका हेडक्वार्टर था, यानी कि फिलीपींस, पर मनीला से चेंज होके मंडलुयोंग हो गया है। अब जो हेडक्वार्टर है वहीं पे बगल में है मंडलुयोंग या मनीला। अगर एग्जाम में मनीला नहीं दे रखा है तो मंडलियोंग हो जाएगा इसका हेडक्वार्टर, आपको समझना होगा। अब हम बात कर रहे हैं यहाँ का मेन जो आपका काम क्या है, तो सदस्य देशों के बीच व्यापार समझौतों को बढ़ाता है, एशिया प्रशांत देशों में वित्तीय बाजार को नियमित करता है, विकास परियोजनाओं के लिए वित्तीय सहायता। अरे भाई बैंक है तो क्या देगा? पैसा ही देगा। क्या देगा? पैसा देगा। <coughs> और यहां पे आ गया है आपका भारत में पहली पंचवर्षीय योजना। तो आपको अच्छे से पता है भी, योजना आयोग का गठन, यानी योजना आयोग का जो गठन हुआ था वो 15 मार्च 1950 को हुआ था। इसी के कहने पर एफवाईपी बाद में बना। एफवाईपी का मतलब फाइव इयर्स प्लानिंग, और इसके तहत जो पहली पंचवर्षीय योजना आई उन्नीस सौ इक्यावन में आई, जो कि हेराल्ड डोमर मॉडल पे आधारित थी। ठीक है, तो ये कुछ क्वेश्चंस थे जो कि आपने हमारे साथ डिस्कस किया। आगे के लिए हम चल रहे हैं भी दुष्यंत सर के पास, वो आएंगे और आगे के क्वेश्चंस आगे ले जाएंगे। ठीक है, फिर कुछ होगा तो फिर वापस हम फिर आते हैं। ठीक है, तब तक के लिए आप लोग बने रहिए सर के साथ।
Thank you sir. तो बच्चों, सभी बच्चे क्या करेंगे, एक बार क्लास को शेयर कर देंगे, है ना। फिर हम लोग क्या करते हैं और चीज़ों को समझते हैं और जो भी हमारे क्वेश्चन रह गए हैं उनको हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे सॉल्व करेंगे और उनका सॉल्यूशन समझेंगे कि क्या क्या सॉल्यूशन हो सकता है। ठीक है भाई, एक बार जल्दी से आप लोग आ जाओ, फिर हम लोग क्या करते हैं और आगे बढ़ते हैं। तो सभी भाई क्या करेंगे, एक बार क्लास को शेयर कर देंगे जोर और जोरदार तरीके से। ठीक है भाई, तो आ जाओ जल्दी से आप लोग। सभी बच्चे क्या करेंगे भैया, एक बार क्लास को शेयर करेंगे, है ना। आवाज वगैरह आ रही है ना सबको? बताओ भाई, आवाज परफेक्ट आ रही है, कोई इशू तो नहीं आ रहा? अरे शानदार शानदार शानदार। तो बस कल का पेपर और है, उसके बाद तो मौसम क्या हो गया, निकल गया, कोई बात नहीं। SSC GD का माहौल है, उसमें हम लोग देख लेंगे। ठीक है भाई, उसमें क्या करेंगे, सारी चीजों को समझ लेंगे। क्लियर? बहुत शानदार, बहुत शानदार।
तो स्टार्ट किया जाए, देखें जरा क्वेश्चन नंबर 60। अच्छा 60, जो क्वेश्चन नंबर 60 है ये हमसे क्या कहता है? क्वेश्चन नंबर 60 में कहा गया है कि पंचवर्षीय योजनाओं को कब लागू किया गया था। सिंपल सी बात है भाई, पंचवर्षीय योजना हमारी उन्नीस सौ इक्यावन में लागू की गई थी। कब की गई थी? उन्नीस सौ इक्यावन में लागू की गई थी और ये राजस्थान के नागौर से स्टार्ट की गई थी। This is clear. चलो भाई बहुत शानदार है ना। सभी बच्चे एक बार क्या करेंगे, क्लास को शेयर कर देंगे, है ना, और मजा आ रहा है तो एक बार लिख दो यस। सभी बच्चे एक बार सभी बच्चे लिखेंगे yes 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 yes, ठीक है भाई। चलो जी, तो देखते हैं जरा और भी क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 61, क्वेश्चन नंबर 61 क्या कह रहा है, इसमें कहा गया है, हाँ ध्यान देंगे जरा, लुइस पोंटेनेग्रो, लुइस पोंटेनेग्रो जो हाल ही में अप्रैल 2024 तक खतरों में थे, किस देश के नए प्रधानमंत्री बने हैं? भैया जल्दी से आप लोग बताओ कि किस देश के नए प्रधानमंत्री बने हैं? पोलैंड, स्पेन या पुर्तगाल या फिर मैक्सिको। सो आंसर क्या आ जाएगा भैया? C will be the right answer of this question. ये कहाँ के बने हैं? पुर्तगाल के बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा संगठन दक्षिण एशियाई, अब आपको पता होना चाहिए केवल दक्षिण एशियाई वर्ड से आप लोग क्या कर सकते हैं, आंसर कर सकते हैं। दक्षिण एशियाई क्षेत्रों में कनेक्टिविटी और आर्थिक एकीकरण को बढ़ावा देने के लिए केंद्रित किया गया है। कौन सा संगठन भैया? तो देखो ब्रिक्स का तो कोई मतलब है नहीं है, आसियान का भी कोई मतलब है नहीं है, है ना। आंसर क्या आ जाएगा? शार्क आ जाएगा। क्या आ जाएगा? शार्क। ठीक है भाई, आंसर क्या आ जाएगा? शार्क। इसका बिल्कुल परफेक्ट आंसर आ जाएगा। SAARC will be the right answer of this question. SAARC का हेडक्वार्टर कहां पे है? काठमांडू में। कहां पे? नेपाल के काठमांडू में। ठीक है भाई, चलो जी आगे बढ़ते हैं। Question number next, question number next, इस क्वेश्चन नंबर तिरसठ में कहा गया है, समझो मेरी बात, भाषण और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, भाषण और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, तो हमने आपको बताया था, यानी बोलने की स्वतंत्रता, प्रेस की स्वतंत्रता, है ना, आवागमन की स्वतंत्रता, ये किसमें है? आर्टिकल 19 में है। किसमें है भैया? आर्टिकल 19 में है। बहुत ही शानदार पेपर बनाया गया, मतलब बहुत आसान पेपर है। कैसा है? बहुत आसान पेपर है। ये देखो विलियम बेंटिक, विलियम बेंटिक ये भारत के क्या हो जाएंगे? पहले गवर्नर जनरल हो जाएंगे विलियम बेंटिक। और विलियम बेंटिक के टाइम पे ही क्या हुआ था? सती प्रथा को क्लोज कराया गया था अठारह सौ उनतीस में। समझ गए बात को? सारी चीजें पढ़ाई हुई हैं, सारी चीजें क्या हैं? पढ़ाई हुई हैं। ठीक है भाई, तो आंसर क्या आ जाएगा? विलियम बेंटिक इसका बिल्कुल परफेक्ट आंसर होगा, है ना। यानी भारत के पहले गवर्नर जनरल कौन हो जाएंगे? विलियम बेंटिक हो जाएंगे। क्वेश्चन पूछा गया है, देखो जरा क्वेश्चन भैया सिक्सटी फाइव, सिक्सटी फाइव कहता है कि संविधान की किस अनुसूची में, संविधान की किस अनुसूची के अनुसार साइबर अपराध राज्य के विषयों के अंतर्गत आता है। तो चाहे वो राज्य के अंतर्गत आए या केंद्र के अंतर्गत आए या समवर्ती सूची के अंतर्गत आए, ये तीनों सूचियों का जो वर्णन मिलता है वो किसमें मिलता है? सातवीं अनुसूची में मिलता है। किसमें? सातवीं अनुसूची में मिलता है तीनों प्रकार की सूचियों का वर्णन। दिस इज क्लियर, समझ गए? जिसमें से भैया जो आपका एक हो जाएगा यूटी यानी संघ सूची, एक हो जाएगा राज्य सूची, एक हो जाएगा राज्य सूची और एक हो जाएगा समवर्ती सूची।
समवर्ती सूची हो जाएगा। समवर्ती सूची के पास वर्तमान में बावन विषय हैं, राज्य सूची के पास इकसठ हैं और इसके पास कितने हो जाएंगे? हंड्रेड हो जाएंगे, यानी केंद्र के पास हंड्रेड सब्जेक्ट हो जाएंगे जिस पर वो कानून बनाएगा। ठीक है, आंसर क्या आएगा? बी आएगा। ये सारी चीजें पढ़ाई हुई हैं, ये सारी चीजें पढ़ाई हुई हैं। डंपिंग की, डंपिंग क्या है बताओ जरा, डंपिंग क्या होता है? महंगे माल का कम कीमत पर बेचना नहीं, और टैरिफ कम करना ये भी नहीं, विदेशों में उनकी लागत पर, उनकी लागत और उनके घरेलू बाजार की कीमत से कम कीमत पर क्या करना, माल की बिक्री करना, ये बिल्कुल सही है। यानी कोई माल है, कोई माल है आपका दस रुपए का और आप यहाँ पे ला रहे हो और वो माल क्या कर रहे हो भैया, कम कीमत पे बेच रहे हो, तो हमारा जो मार्केट हो रहा है वो क्या हो रहा है, डाउन हो रहा है। हमारा मार्केट क्या हो रहा है, डाउन हो रहा है। तो आंसर क्या आ जाएगा आपका इसका, बिल्कुल परफेक्ट सी आंसर आ जाएगा। क्या आ जाएगा? सी आंसर बिल्कुल परफेक्ट आ जाएगा, बिल्कुल सही है। चलो जी, ये देखो question number next sixty seven, question number sixty seven कहा गया है कि सिंधु जल सं, सिंधु जल संधि पर वर्ष में हस्ताक्षर किए गए थे। तो जो सिंधु जल विवाद है, जो सिंधु जल विवाद है आप लोग बहुत अच्छे से जानते हैं, ये कब हुआ था सॉल्व? ये 1960 में हुआ था। ये भारत और पाकिस्तान के बीच हुआ था, जिसमें कहा गया था कि भारत सिंधु नदी का 20% पानी यूज करेगा और पाकिस्तान सिंधु नदी का क्या करेगा, 80% पानी यूज करेगा। तो आंसर क्या आ जाएगा भैया, 1960। आंसर क्या आ जाएगा, 1960 will be the right answer of this question. ठीक है भैया, राष्ट्रीय समुद्री दिवस कब मनाया जाता है? 5 अप्रैल को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 5 अप्रैल को मनाया जाता है। नीचे दिए गए विकल्पों में से आरडीएक्स, आरडीएक्स का मतलब क्या होता है बताओ जल्दी से। आरडीएक्स का मतलब क्या होता है? रॉ डिटोनेशन एक्सप्लोसिव नहीं होता है, research department, research department explosive या रिसर्च डिपार्टमेंट एक्सपांशन ये भी नहीं होता है, ये भी नहीं होगा, है ना। तो यही होगा भैया फिर रिसर्च डिपार्टमेंट एक्सक्लूसिव, है ना, रिसर्च डिपार्टमेंट एक्सक्लूसिव, ये बिल्कुल आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ठीक है भैया, आंसर इसका क्या आ जाएगा, सी आ जाएगा। क्या आ जाएगा, सी आ जाएगा। चलो जी आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट। ये देखो कितना प्यारा क्वेश्चन पूछा गया है। कह रहा है कि हमें ये बताओ पहला रामसर साइट कौन सा है, हमें ये बताओ पहला रामसर साइट नामित कौन सा किया गया था। सिर्फ इतना सा पढ़ना है, इतना सा पढ़ के आप लोग आंसर दे सकते थे। और पहला रामसर साइट जो हमारा बनाया गया था वो क्या बनाया गया था, चिल्का झील को बनाया गया था। और ये कहां पे है भैया, उड़ीसा में है। कहां पे है, उड़ीसा में है। इस बात को आप लोग बहुत अच्छे से जानते हैं। ठीक है भाई, और भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील है। क्लियर है, बिल्कुल शानदार, बहुत बढ़िया, बिल्कुल शानदार, बहुत बढ़िया। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर करते हैं। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर, मृच्छकटिकम के लेखक कौन है? देखो अब यार ये क्वेश्चन वही है सेम जो हमने आपको पढ़ाए हैं, ये क्वेश्चन वही है मेरे लल्लू लाल, ये क्वेश्चन वही है। ओ भाई साहब ये क्या हो गया, है भाई, ये तो भैया खतरे की घंटी बज रही है यहाँ पे, कोई बात नहीं, चलो जी इसको हम क्या करेंगे, दोबारा लगा लेंगे, है ना। तो बहुत ही बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन पूछे गए हैं, बहुत ही आसान क्वेश्चन पूछे गए हैं, बहुत ही आसान पेपर आया है, है ना, बहुत ही आसान पेपर आया है। हमारे बच्चे होंगे तो वो तो वही डायरेक्ट वर्दी पहन के जाएंगे, कहेंगे लो भैया हमें क्या दे दो, ज्वाइनिंग दे दो, ज्वाइनिंग है भाई। समझ गए बात को? हम आ गए पेपर देने के लिए यूपी पुलिस कांस्टेबल का। चलो जी, क्वेश्चन नंबर हमें कौन सा करना था एक बार बताओ आप लोग कमेंट करके भाई, तुम लोग कुछ ना करते ना तो कमेंट कर रहे हो। हाँ, क्वेश्चन नंबर 671 बताओ जल्दी से आप लोग इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर 71, मृच्छकटिकम के लेखक कौन है बताओ फटाफट। मृच्छकटिकम के लेखक कौन हो जाएंगे बताओ फटाफट। ये देखो अच्छा क्वेश्चन है। मृच्छकटिकम के लेखक हो जाएंगे भैया शूद्रक हो जाएंगे। कौन हो जाएंगे? शूद्रक हो जाएंगे। सिंपल सा क्वेश्चन है। नेक्स्ट, कम विकसित देशों में गरीबी मुख्यतः किसके कारण होती है? कम विकसित देशों में गरीबी मुख्यतः किसके कारण होती है? लोगों की बुद्धि के अभाव के कारण नहीं, और स्वैच्छिक आलस ये भी नहीं है, सांस्कृतिक गतिविधियां भैया थोड़ा सा ये हो सकता है कि कुछ ऐसे मतलब गतिविधियां भी होती हैं, लेकिन जो इसका मेन रीजन बनेगा वो क्या बनेगा? आय में असमानता। क्या बनेगा? आय में असमानता। यानी 72 का आंसर आप लोग क्या लगा देंगे? सी लगा देंगे। क्या लगा देंगे? C will be the right answer of this question. Question number next, ये देखो, किस खनिज को वरीड वरीड सनशाइन, वरीड सनशाइन यानी दबी हुई धूप के नाम से जाना जाता है, दबी हुई धूप के नाम से जाना जाता है। तो अब देखो, दबी हुई धूप के नाम से जाना जाता है। धूप क्या होती है? मतलब कहीं ना कहीं प्रकाश देती है। तो लोहा प्रकाश देता है, लोहा जलता है, नहीं जलता है, अभ्रक, बॉक्साइड या फिर कोयला। तो आंसर क्या आ जाएगा? वैसे एक प्रकार से बिल्कुल परफेक्ट आंसर आ जाएगा आपका ए। क्या आ जाएगा? ए आपका बिल्कुल सही उत्तर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर 73 का आंसर क्या लगाओगे? ए लगाओगे। ठीक है भाई, क्वेश्चन नंबर 73 का क्या लगाओगे? ए लगाओगे। एनी वे डाउट किसी क्वेश्चन में, सो प्लीज कमेंट, है ना। आप सभी बच्चे किसी को भी कोई भी डाउट हो तो आप लोग क्या करेंगे? कमेंट करेंगे फटाफट कि सर हमें इस क्वेश्चन में डाउट है। उस क्वेश्चन को क्या करेंगे? दोबारा, उस क्वेश्चन को दोबारा लपेट लेंगे। उस क्वेश्चन को क्या किया जाएगा? दोबारा लपेटा जाएगा। ठीक है भाई, समझ गए बात को, है ना? हाँ जी, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा? इसका आंसर आ जाएगा कोयला। चलो भैया क्वेश्चन नंबर 74, देखो ये अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन कहा गया है कि 2016 में भारत में लागू विमुद्रीकरण की नीति का प्राथमिक उद्देश्य क्या था? आप लोग बहुत अच्छे से जानते हैं 8 नवंबर 2016 में, 8 नवंबर 2016 को क्या हुआ था भाई और बहनों?
भाई और बहनों, मैं जानता हूं कि मैं जो फैसला ले रहा हूं उससे आपको असुविधा का सामना करना पड़ेगा, लेकिन भाई और बहनों ये जो हम करने जा रहे हैं इससे हमारे भारत देश को, इससे हमारे भारत देश का काला धन ये पूरा का पूरा वापस आ जाएगा। तो भाई और बहनों आपको क्या करना है, हमारा सपोर्ट करना है, फुल सपोर्ट करना है। फिर देखना हम अपने भारत को अखंड भारत बनाएंगे, विकसित भारत बनाएंगे, है ना। तो भाई आपको पता होना चाहिए कि क्या हुआ था, नोटबंदी हुई थी। तो फाइनल इसका आंसर क्या आ जाएगा, नोटबंदी का जो मुख्य उद्देश्य था 2016 में विमुद्रीकरण का जो प्रथम उद्देश्य था वो क्या था, काले धन को वापस लाना, काले धन पर क्या करना, लोक रोक लगाना। आंसर इसका बी आ जाएगा, बिल्कुल सही। इसका आंसर क्या आ जाएगा, काला धन। क्या आ जाएगा, काला धन। आया क्या वापस, है भाई? कह रहा कंफर्म भी हो जाएगा। अरे बहुत बढ़िया लकी चौधरी, ये कॉन्फिडेंस आप सभी के अंदर होना चाहिए, ये कॉन्फिडेंस आप सभी के अंदर होना चाहिए। और यदि इस कॉन्फिडेंस के साथ आप पढ़ोगे, है ना भाई, तो फिर तो यार क्या है, क्या ही ये यूपी पुलिस कांस्टेबल की नौकरी, क्या ही SSC GD की नौकरी है भाई। चलो जी, आंसर क्या आ जाएगा, बी आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट भैया 75 क्वेश्चन, इसके बाद आ जाएगा आपका क्या, मैथ का पोर्शन आ जाएगा। इसके बाद मैथ का पोर्शन आ जाएगा, लेकिन मैथ का पोर्शन सॉल्व नहीं कराया जाएगा भैया, अभी हिंदी सॉल्व नहीं हुई है, तो अब इसके बाद क्या होगा, हिंदी का भाई टाइम आएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 75, तो करो आप लोग जब तक इसका आंसर करो, है ना। और इसके बाद जीतू सर, आपके प्यारे जीतू सर क्या कराएंगे भैया, और हिंदी का सॉल्यूशन कराएंगे। क्या कराएंगे, हिंदी का सॉल्यूशन कराएंगे, ठीक है भैया। आ जाओ सर, हो गया, हो गया सर। चलो, तो ये जो आपका 75 क्वेश्चन है ये बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। आपने इसका आंसर किया कि नहीं किया है? तुम भी बिल्कुल मतलब जैसे ही पेपर आपका, जैसे ही पेपर होते जा रहे तुम भी बिल्कुल एकदम डाउन से होते जा रहे, ढीले से पढ़ते जा रहे। ये क्या है भाई, फटाफट आंसर करो। देखो केंद्रीय उत्पाद शुल्क की दरें भैया 12.36 से बढ़कर कितनी हो गई है भैया, 12.50। लो भैया आंसर क्या आ जाएगा इसका, सी आ जाएगा। अब हमारे बाद आपके प्यारे जीतू सर आएंगे, हमारे बाद अब प्या, आपके प्यारे जीतू सर आएंगे और वो क्या करेंगे, कमान संभालेंगे। और याद रखना अभी हम लोग बात कर रहे थे हम और जीतू सर, है ना, तो यार डिट्टो क्वेश्चन बिल्कुल क्लास से फंस रहे हैं, डायरेक्ट क्लास से क्वेश्चन फंस रहे हैं। तो आप लोग क्या कर सकते हैं भैया, जीतू सर की डेली क्लास लीजिए।
Thank you so much sir. और जिस उत्साह और जुनून के साथ आपने सेशन लिया है, मैं देख रहा था, उसी उत्साह और उसी जुनून के साथ मैं भाई सेशन को बरकरार रखूंगा, कंटिन्यू करूंगा।
और आपके सामने मैं भाई आज का प्रश्न ला रहा हूं, तो आप सभी जल्दी जल्दी जुड़ जाएं और आंसर देना शुरू कर दें। तो आपसे मैं एक बात बार बार लगातार बता रहा हूं, और कल जिनका एग्ज़ाम है, कल जिनकी परीक्षा है, उनको तो हर हाल में भाई नोट करना ही पड़ेगा कि जो मैं बताया, जो मैंने समझाया, वो लगातार सारे प्रश्न हूबहू आपकी परीक्षा में आ रहे हैं। इसलिए हिंदी को आपको एकदम प्रेम से जैसी बात बताई गई वैसे ही आपको समझते जाना है और ज़्यादा कुछ आपको पढ़ना नहीं है। जितना बताया गया बस उसी को क्या करिए भाई, आप सभी कंटिन्यू करिए। पहला क्वेश्चन देखिए, आप सब लोग मान नहीं रहे थे ना पहले क्वेश्चन में, याद करिए मैं कुछ और बताता था और आप लोग कहते नहीं सर इसमें बटेर होगा, इसमें तोता होगा, इसमें भाई क्या होगा, ऐसे आप लोग बता रहे थे ना। लेकिन मैं आपको समझा रहा था कि मानिए बात मानिए, और जो लोग मान गए देखिए वो भाई कटाप से ऊपर हैं। दिखाई दे रहा ना स्पष्ट आप सबको? तो एक बार प्रेम से सेशन को भाई शेयर कर देंगे। और आज यूट्यूब में कुछ टेक्निकल इशू है, बच्चे ज़्यादा हैं लेकिन कम दिखाई दे रहा है, तो भावनाओं को समझें। सबसे ज़्यादा बच्चे हमारी क्लास में लाइव हैं, ये नोट करना पड़ेगा। चलिए आगे बढ़ जाइए। अभागा सुख से वंचित रह जाता है, तो ये मैंने एक बार नहीं बार बार लगातार आपको बताया था कि नोट करिए, नोट करिए, और आप माने तो आप भाई आज विजयी भय हो गए। नहीं, चलिए बताओ जल्दी, ये प्रश्न मैंने कराया था कि नहीं कराया था? एक बार यस या नो में आंसर करें जल्दी। ये प्रश्न कराया कि नहीं कराया आपको? तो आप कहेंगे हाँ सर प्रश्न कराया था आपने, और एक नहीं दो दो बार प्रश्न कराया था मैंने। तो भाई जो अभागा होता है वो बेचारा सुख से वंचित हो जाता है। तो यहाँ क्या करोगे, यहाँ पर आपको आंसर करना पड़ेगा, अंधा बगुला क्या खाता है, कीचड़ खाने पर मजबूर हो जाता है। सुना होगा बचपन में कहानी, कहानी नहीं कविता, बगुला भगत कहाता है, मछली पकड़ चबाता है, और तन से उजला मन से काला, पड़े नाय से जन से पाला। तो बगुला का स्वभाव है भाई, मछली खाएगा ही, वो ऐसा जीव है नहीं, और बहुत ही ध्यान लगा के भाई मछली पकड़ता रहता है बगुला, ये ध्यान दिया होगा आपने नहीं, तो ये आपको ध्यान देना ही पड़ेगा। तो यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर आप सी ऑप्शन के साथ जाएंगे, यहाँ पर सी ऑप्शन आपको लॉक करना पड़ेगा। चलिए भाई आगे बढ़ जाइए और सी ऑप्शन के आगे बढ़ेंगे तो अगला प्रश्न है कि अब भाई गमन शब्द को विपरीतार्थक बनाने के लिए उपसर्ग का प्रयोग करेंगे। आपको क्या करना है, आपको गमन शब्द को भाई विलोम बनाना है। तो।